हेलो फ्रेंड्स, मैं सरिता, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल IGNOU WALA में। तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं मानव के मौलिक अधिकार। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये टॉपिक ज़्यादातर मोस्टली हर एग्जाम में देखने के लिए आपको मिलता होगा। ठीक है, बात करेंगे मानव के मौलिक अधिकार या मूल अधिकार किसे कहते हैं या फिर फंडामेंटल राइट्स क्या होते हैं। ठीक है, अगर हम एक डेफिनेशन के थ्रू समझें तो ये मौलिक अधिकार जो होते हैं ये जनता को संविधान द्वारा दिए गए कुछ ऐसे अधिकार होते हैं जिनसे मानव अपने हितों की रक्षा करता है, मीन्स संरक्षण करता है। ठीक है, ये जो हमारे मौलिक अधिकार हैं ये संविधान में भाग तीन और अनुच्छेद बारह से पैंतीस में इनका उल्लेख किया गया है। ठीक है, संविधान में हमारे जो मौलिक अधिकार है ये हमें कहाँ देखने के लिए मिलते हैं? भाग तीन में और अनुच्छेद बारह से पैंतीस में। एग्जाम में क्वेश्चन किस टाइप का आता है कि मौलिक अधिकारों का विवरण किस भाग द्वारा किया गया है, तो आंसर क्या होगा हमारा करेक्ट, भाग तीन में। ठीक है, ये जो हमारा मौलिक अधिकार की प्रस्तावना है ये हमारी यू एस ए से ली गई है। ठीक है, यू एस ए से ली गई है। और भाग तीन, भाग तीन और अनुच्छेद बारह से पैंतीस, इसे किस नाम से भी जाना जाता है? मौलिक अधिकार के अलावा किस नाम से भी जा, जाना जाता है? Magna carta. Magna carta के नाम से भी भाग तीन और अनुच्छेद बारह से पैंतीस को जाना जाता है। ठीक है, और ये जो हमारा मैग्ना कार्टा अवधारणा है, ये अवधारणा कहाँ से ली गई है? ब्रिटेन से ली गई है। मैग्ना कार्टा की अवधारणा को ब्रिटेन से लिया गया है। ठीक है, देखिए जो हमारा मैग्ना कार्टा था, यानी कि ये जो हमारे मौलिक अधिकार थे, ये सबसे पहले ब्रिटेन के राजाशाही द्वारा मजदूरों को दिए गए कुछ अधिकार थे। यानी कि सबसे पहले ब्रिटेन के जो राजाशाही लोग थे उन्होंने मजदूरों को कुछ अधिकार दिए थे और उन्हीं अधिकारों को क्या कहा गया था? मैग्ना कार्टा। ठीक है, समझ आया? यहाँ तक क्लियर हुआ? एक बार फिर से रिवाइज करते हैं। जो हमारे मौलिक अधिकार है वो हमारे संविधान में भाग तीन और अनुच्छेद बारह से पैंतीस में पाए जाते हैं। ठीक है, और ये जो हमारी प्रस्तावना है ये कहाँ से ली गई थी? यू एस ए से ली गई थी। ठीक है, भाग तीन और अनुच्छेद बारह से पैंतीस को मैग्ना कार्टा के नाम से भी जाना जाता है। और ये मैग्ना कार्टा की अवधारणा कहाँ से ली गई थी? ब्रिटेन से ली गई थी। ठीक है, और ब्रिटेन में ही सबसे पहले मैग्ना कार्टा का यूज किया गया था। यहाँ तक क्लियर हुआ? देखिए, हमारे भारतीय संविधान से हमें सबसे पहले सात मौलिक अधिकार प्राप्त थे। कितने मौलिक अधिकार प्राप्त थे? हमें सेवन फंडामेंटल राइट्स दिए हुए थे। ठीक है, लेकिन वर्तमान में सिर्फ हमारे पास छह फंडामेंटल राइट्स ही देखने को मिलते हैं। एक फंडामेंटल राइट्स कहाँ गया हमारा? देखिए, जो हमारा इस एक था, कौन सा? इनमें से एक संपत्ति का अधिकार, संपत्ति का अधिकार, इस अधिकार को जो पहले एक मौलिक अधिकार हुआ करता था, लेकिन इसको अनुच्छेद तीन सौ ए के तहत, कौन सा अनुच्छेद, अनुच्छेद अनुच्छेद तीन सौ ए के तहत इसको मौलिक अधिकार से हटाकर जो व्यक्ति का मौलिक अधिकार हुआ करता था उसे अनुच्छेद तीन सौ ए के तहत कानूनी अधिकार बना दिया गया। इसे क्या बना दिया गया, एक कानूनी अधिकार बना दिया गया। ठीक है, ये हमारा अनुच्छेद तीन सौ ए के तहत एक कानूनी अधिकार बन गया। मीन्स जो पहले हमारा संपत्ति का अधिकार था वो पहले क्या था, एक मौलिक अधिकार था, लेकिन एक अनुच्छेद तीन सौ ए के तहत उसको कानूनी अधिकार बना दी बना दिया गया। यानी कि प्रेजेंट में अब सिर्फ व्यक्ति के पास कितने मौलिक अधिकार पाए जाते हैं, छह मौलिक अधिकार पाए जाते हैं। क्लियर हुआ? I hope आपको यहाँ तक फंडामेंटल राइट्स के बारे में थोड़ा सा इंट्रो समझ आया होगा। ठीक है, अब हम बात करते हैं <clears throat> कि ये जो हमारे छह मौलिक अधिकार हैं ये कौन कौन से अधिकार हैं और किस अनुच्छेद द्वारा इनका विवरण किया गया है, कहाँ ये हमें संविधान में देखने के लिए मिलते हैं। ठीक है, सबसे पहले बात करते हैं अपने मौलिक अधिकारों की। सबसे पहला अधिकार दिया गया है, देखिए हमें ये बिल्कुल सीरीज वाइज ही याद करने होते हैं क्योंकि ये जो हमारे अनुच्छेद, ये जो हमारे मौलिक अधिकार है ये अनुच्छेद में क्रम से ही दिए गए होते हैं। ठीक है, सबसे पहले होता है समता या समानता का अधिकार, जिसका उल्लेख अनुच्छेद चौदह से अठारह, चौदह से अठारह में किया गया है। ठीक है, सेकंड होता है स्वतंत्रता का अधिकार, इसका उल्लेख अनुच्छेद उन्नीस से बाईस में किया गया है। थर्ड है हमारा शोषण के विरुद्ध अधिकार, जिसका अनुच्छेद तेईस और चौबीस में इसका उल्लेख किया गया है। नेक्स्ट है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, इसका विवरण पच्चीस से अट्ठाईस में किया गया है। सांस्कृतिक एवं शिक्षा संबंधित अधिकार, इसका उल्लेख हमें उन्नीस से उनतीस, उनतीस से तीस में देखने के लिए मिलेगा। और लास्ट होता है हमारा संवैधानिक उपचारों का अधिकार, जिसका उल्लेख अनुच्छेद बत्तीस में किया गया है। ठीक है, क्लियर है यहाँ पर। नेक्स्ट आते हैं, अब एक एक करके अपने इन्हीं सभी अधिकारों को अच्छे से पढ़ेंगे। ठीक है, सबसे पहले आता है हमारा समता या समानता का अधिकार। क्या होता है ये समता या समानता का अधिकार? देखिए ये अधिकार भारतीय जनता को ये अधिकार भारतीय जनता को सभी क्षेत्रों में समान बनाने का प्रयास करता है, यानी कि हर एक व्यक्ति को समान रूप से दिखाने का प्रयास करता है। ठीक है, इसका उल्लेख अभी मैंने आपको बताया अनुच्छेद चौदह से अठारह में किया गया है। तो हम देखते हैं एक एक करके अनुच्छेद चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह। ठीक है, जो हमारा अनुच्छेद चौदह है इसमें बताया गया है कि विधि के समक्ष समानता, विधि के समक्ष समानता का मतलब है कानून की नजर में हर एक व्यक्ति को समानता मिलेगी। ठीक है, अनुच्छेद पंद्रह में बताया गया है कि जाति लिंग, धर्म और जन्म स्थान के खिलाफ विरोध पर रोक होगी। यदि किसी भी व्यक्ति के साथ उसके धर्म, जाति, जन्म स्थान या उसके लिंग के आधार पर यदि उसके साथ किसी भी प्रकार का भेदभाव किया जाएगा तो उस पर रोक लगाई जाएगी। ये बताया गया है अनुच्छेद पंद्रह में। ठीक है, नेक्स्ट है अनुच्छेद सोलह में लोक नियोजन में अवसर की समानता, यानी कि जितनी भी सरकारी नौकरियां होंगी उसमें सभी व्यक्ति को पूर्ण रूप से समानता दी जाएगी। ठीक है, अनुच्छेद सत्रह में बताया गया अस्पृश्यता का अंत, मीन्स छुआछूत का अंत, और हमारा नेक्स्ट अनुच्छेद अठारह में बताया गया है उपाधियों का अंत। यानी कि इन अनुच्छेदों से हमें पता चलता है कि किन किन अवस्थाओं में व्यक्ति को पूर्ण रूप से समानता प्राप्त कराई गई है। ठीक है, तो ये था हमारा समानता का अधिकार। ठीक है, नेक्स्ट बढ़ते हैं, हमारा दूसरा अधिकार होता है स्वतंत्रता का अधिकार। क्या होता है ये स्वतंत्रता का अधिकार? देखिए, स्वतंत्रता का अधिकार वो अधिकार है जो भारतीय जनता को संविधान द्वारा दिया गया है, और किस लिए दिया गया है? ताकि वो पूर्ण रूप से स्वतंत्र रूप से अपना विकास कर सके और अपने विकास के साथ साथ वो देश का भी विकास कर सके। ये होता है हमारा स्वतंत्रता का अधिकार, और इसका विवरण हमारे संविधान में अनुच्छेद उन्नीस से बाईस में किया गया है। ठीक है, सबसे पहले देखते हैं अनुच्छेद उन्नीस। इसमें क्या बताया गया है कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, यानी कि व्यक्ति को पूर्ण रूप से अपने हाव भाव, अपने विचारों को और अपने अपने विचारों के माध्यम से देश का विकास करने की पूर्ण रूप से स्वतंत्रता है। मीन्स उसको पूरी स्वतंत्रता है कि वो अपने विचारों को दूसरे व्यक्ति तक प्रदान कर सके। ठीक है, अब देखिए इस अनुच्छेद के द्वारा व्यक्ति के कुछ और छह फंडामेंटल राइट्स दिए गए हैं। अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अंदर ही व्यक्ति को छह अधिकार और प्राप्त कराए गए हैं। वो कौन कौन से अधिकार हैं? सबसे पहले व्यक्ति को बोलने की स्वतंत्रता, किसी भी फील्ड में किसी भी अवस्था में उसको बोलने की स्वतंत्रता है। ठीक है, नेक्स्ट है शांतिपूर्ण रूप से एकत्रित होने की स्वतंत्रता। थर्ड है सभा समूह, सभा या समूह बनाने की स्वतंत्रता। ठीक है, फोर दिया है पूरे भारत में आवागमन की स्वतंत्रता। फिफ्थ है हमारा पूरे भारत में निवास की स्वतंत्रता। और सिक्स है हमारे पूरे भारत में आजीविका या फिर रोजगार चलाने की स्वतंत्रता। देखिए आपको ये सारे फंडामेंटल राइट्स बुक में भी देखने के लिए मिल सकते हैं, लेकिन मेरा थीम सिर्फ इतना है कि आपको पूरी तरीके से याद कराना ताकि आप अपने एग्जामिनेशन हॉल में इन सारे ही अनुच्छेद को, सारे फंडामेंटल राइट्स को पूरी तरीके से लिख सके, इनमें कंफ्यूज ना हो। ठीक है, तो ये जो हमारा अनुच्छेद उन्नीस था अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, इसमें छह अधिकार और व्यक्ति को प्राप्त किए गए हैं। अब देखिए इन्हें याद करने की एक ट्रिक बताती हूँ आपको, इन्हें कैसे याद करोगे। सबसे पहले सपोज कीजिए सरकार की तरफ से कोई फैसला आया है, कोई भी किसी भी प्रकार का सरकार ने फैसला जारी किया है, ठीक है। एक व्यक्ति है या एक स्टूडेंट्स मान लीजिए, एक स्टूडेंट्स है और उसको वो पसंद नहीं आ रहा, तो सबसे पहले वो क्या करेगा, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता उसके अंदर देखेंगे। सबसे पहले उस व्यक्ति को क्या अधिकार है, यदि उसको वो फैसला पसंद नहीं है तो उसे बोलने का अधिकार है। सबसे पहले वो क्या करेगा, बोलेगा, ठीक है। बोलने के बाद अब भी उसकी किसी ने नहीं सुनी, बोला उसने लेकिन किसी ने नहीं सुनी, अब उसको अधिकार है कि वो शांतिपूर्ण बिना हथियार के, इसमें एक शर्त रखी जाती है बिना हथियार के, that means शांतिपूर्ण रूप से एकत्रित होना। अब जब उसकी कोई नहीं सुनेगा तो वो शांतिपूर्ण रूप से एक जगह एक दो लोगों को इकट्ठा करके बैठेगा, मीन्स धरना देगा, ठीक है। ये दो पॉइंट क्लियर हुए। पहले तो उसे बोलने का अधिकार है, जब उसकी किसी ने नहीं सुनी तो उसे लोगों को एकत्रित करने का अधिकार है। अब एकत्रित करने के बाद भी उसकी कहीं सुनवाई नहीं की जा रही है तो वो क्या करेगा, उसे पूर्ण रूप से अधिकार है कि वो सभा या किसी भी प्रकार का समूह बना सकता है, यानी कि उन्हीं लोगों में और बड़ी बैठक बिठाने का उसको अधिकार है, ठीक है। उसके बाद भी उसकी कोई सुनवाई नहीं की जा रही है, उसके बाद उसको क्या अधिकार है कि वो पूरे भारत में आगम आगमन की स्वतंत्रता, अब वो उन्हीं पूरी सभा और व्यक्तियों के साथ पूरे भारत में घूम घूम के अपनी बात मनवा सकता है, इस चीज की उसको स्वतंत्रता है। अब जब वो पूरे भारत में घूमेगा तो उसको कहीं ना कहीं तो निवास करने की जरूरत पड़ेगी। तो नेक्स्ट है हमारा फिफ्थ पॉइंट में कि उसको पूरे भारत में निवास करने की स्वतंत्रता है, ठीक है। निवास करने के बाद अब भाई कहीं पर भी वो निवास करेगा तो उसको खाने के लिए भी जरूरत पड़ेगी, भोजन की भी आवश्यकता होगी। लास्ट में उसको आजीविका यानी कि भारत के किसी भी कोने में अपना रोजगार चलाने की स्वतंत्रता है। ये थी हमारी इसे याद करने की ट्रिक। सबसे पहले व्यक्ति को बोलने की स्वतंत्रता है, वो कहीं भी किसी भी फील्ड में पूर्ण रूप से बोल सकता है। बोलने के बाद भी अगर सुनवाई नहीं है तो वो लोगों को एकत्रित कर सकता है। एकत्रित करने के बाद भी उसको पूरा अधिकार है कि वो एक समूह समा वो सभा या समूह बना सकता है। सभा या समूह बनाने के बाद भी उसकी नहीं होगी तो वो आगमन कर सकता है, पूरे भारत में घूम घूम कर अपनी बात को मनवा सकता है। उसके बाद उसको पूरे भारत में कहीं भी निवास करने की स्वतंत्रता है। नेक्स्ट, पूरे भारत में कहीं भी उसको अपना रोजगार या अपनी आजीविका चलाने की स्वतंत्रता है। तो ये थे हमारे अनुच्छेद उन्नीस के अभिव्यक्ति की, किसी भी व्यक्ति की स्वतंत्रता, जिसमें छह अधिकार संविधान की तरफ से और उसको प्रदान किए गए थे, ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट बढ़ते हैं अनुच्छेद बीस में, ठीक है। अनुच्छेद बीस में क्या बताया गया है कि अपराध के दोष सिद्धि के संदर्भ में संरक्षण, अपराध के दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण। यदि किसी व्यक्ति को कानूनी रूप से अपराधी माना गया है या उसने कोई भी अपराध किया है, उसके बाद भी उसको तीन अधिकार और प्राप्त होते हैं अपने आप को बचाने के लिए, ठीक है। कौन कौन से अधिकार है वो देखिए। सबसे पहले उसे उसी समय के कानून के अधिकार पर सजा मिलेगी। सपोज कीजिए किसी व्यक्ति ने दो हज़ार पंद्रह में कोई अपराध किया और उस टाइम उस अपराध की सजा कितनी थी, सिर्फ छः महीने की सजा थी, ठीक है। वो उसका फैसला अभी पूर्ण रूप से खत्म नहीं हुआ, अभी चल रहा है, तो उसका फैसला हो रहा है दो हज़ार बीस में, और अब उसकी उस जो उसने सजा किया उस सजा की उसकी अपराध की सजा पाँच साल बता दी गई है, लेकिन क्या उसको अब पाँच साल की सजा मिलेगी? नहीं। उसने अपराध किस टाइम किया था? दो हज़ार पंद्रह में किया था, और उस टाइम उस अपराध की सजा कितनी थी? छह महीने। तो जिस टाइम व्यक्ति अपराध करेगा, जिस भी टाइम व्यक्ति ने अपराध किया उसको उसी टाइम की सजा दी जाएगी, ना कि प्रेजेंट की सजा दी जाएगी, ठीक है। तो सबसे पहला अधिकार उसका ये होता है। दूसरा होता है खुद के विरुद्ध गवाही देने के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा। उसके साथ, व्यक्ति के साथ ऐसा नहीं किया जा सकता कि यदि उसने अपराध किया भी है या नहीं भी किया है, लेकिन उसको जबरदस्ती फोर्स नहीं किया जा सकता मार पीट के या किसी भी तरीके से कि उसको इस तरीके से बोला जाए कि खुद स्वीकार करे कि हाँ ये जुर्म या ये अपराध मैंने किया है, ऐसा उसके साथ नहीं किया जा सकता। नेक्स्ट है उसका एक अपराध की एक ही बार सजा मिलेगी। अब भाई जब उसने अपराध किया है और उसकी सजा भी मिल गई है उसको, तो उसका मैटर वहीं खत्म होता है, ठीक है। ऐसा नहीं हो सकता कि उसने चोरी की है दो हज़ार पंद्रह में तो उसको सोलह में सजा भी मिल चुकी है, लेकिन हर साल उसको पकड़ा जा रहा है कि तूने चोरी की थी, ऐसा नहीं हो सकता। जब उसने एक बार चोरी की है और उसको एक बार सजा मिल चुकी है तो उसका मैटर वहीं क्लोज हो जाता है, ठीक है। यदि उसने दोबारा ही वही प्रोसीजर अपनाया है तो उसको दोबारा सजा मिलेगी, बट जब उसने वो प्रोसीजर दोबारा किया ही नहीं है तो उसको सजा भी दोबारा नहीं मिल सकती है। मतलब एक व्यक्ति को एक अपराध की एक ही बार सजा मिलेगी, ठीक है। तो ये थे हमारे अनुच्छेद बीस में, जो कि अपराधी होने के बाद भी व्यक्ति को तीन संरक्षण संविधान में दिए गए होते हैं, ठीक है। अब देखते हैं अनुच्छेद इक्कीस में। ये जो हमारा अनुच्छेद इक्कीस होता है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, क्वेश्चन में ज़्यादातर रिपीट, एग्जाम में ज़्यादातर ये अनुच्छेद बहुत बार रिपीट होता है। ये होता है हमारा प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता, यानी कि जीवन का अधिकार, व्यक्ति को जीने का अधिकार। इसी अधिकार के अंदर देखिए व्यक्ति को स्वच्छ हवा में जीने का अधिकार, स्वच्छ भोजन करने का अधिकार या फिर स्वच्छ पेयजल पीने का अधिकार भी अनुच्छेद इक्कीस में ही हमें मिलता है। ये जो हमारा अनुच्छेद इक्कीस का ए देखते हैं, ठीक है, ये जो हमारा अनुच्छेद इक्कीस का ए है ये पहले भारतीय संविधान में नहीं था, ठीक है। इसे किस में जोड़ा गया है? छियासीवें संविधान संशोधन के द्वारा इसको जोड़ा गया था, जो कि कब हुआ था? दो हज़ार दो में ये छियासीवां संविधान संशोधन किया गया था, ठीक है, क्लियर है। जो हमारा इक्कीस का ए है ये पहले हमारे संविधान में नहीं था, इसको छियासीवें संविधान संशोधन जो कब हुआ था? दो हज़ार दो में हुआ था, उसके द्वारा इसको जोड़ा गया था। इसमें था क्या कि छह वर्ष से लेके चौदह वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा प्रदान की जाएगी, यानी कि भारतीय सरकार द्वारा छह वर्ष से चौदह वर्ष तक के बच्चों को अनिवार्य और निःशुल्क शिक्षा दी जाएगी। ये था हमारा अनुच्छेद इक्कीस। ठीक है, अब देखते हैं अनुच्छेद बाईस में क्या था। अब देखिए अभी हमने अनुच्छेद बीस में क्या पढ़ा था कि अपराध के संदर्भ में पढ़ा था हमने, ठीक है, अपराधी अपराधी को कौन कौन से अधिकार प्राप्त थे वो बताया था। अब अनुच्छेद बाईस पढ़ते हैं। स्टूडेंट्स कंफ्यूज होते हैं कि गिरफ्तारी बीस में थी या अपराध बीस में था। तो देखिए सबसे पहले तो अपराध ही होगा, मीन्स अनुच्छेद बीस में सबसे पहले क्या होगा, अपराध होगा। इसे याद करने की एक ट्रिक है, हम ज्यादातर मोस्टली भूल जाते हैं कि पहले अपराध आना है बीस में या गिरफ्तारी आनी है, तो इसको याद ऐसे करना। सबसे पहले तो सबको पता है अपराध ही होता है, गिरफ्तारी तो पहले होती नहीं है। ऐसा तो नहीं हो सकता ना कि हमें पहले गिरफ्तार कर लिया जाए और उसके बाद हम हम जेल में जाकर अपराध करें, ऐसा नहीं हो सकता। तो अनुच्छेद बीस में हमारा अपराध था और जो हमारा अनुच्छेद बाईस है उसमें हमारी गिरफ्तारी है। ठीक है, गिरफ्तारी। तो देखिए व्यक्ति को जिस टाइम गिरफ्तार किया जाता है, ठीक है, उस टाइम पर भी उसके पास कुछ अधिकार होते हैं, अपना संरक्षण, अपना बचाव करने के लिए भी उसके पास कुछ अधिकार होते हैं। तीन अधिकार दिए गए हैं उसको, कौन कौन से हैं? सबसे पहला होता है व्यक्ति के पास कारण पूछने का अधिकार। जब भाई सपोज कीजिए आपको गिरफ्तार किया जा रहा है, आप घर में आप बैठे हो, आपको आए और गिरफ्तार करके ले गए, ठीक है, आपके पास एक अधिकार होता है कि सबसे पहले हमें हमारा रीजन बताओ कि किस कारण से हमें गिरफ्तार किया जा रहा है। ठीक है, ये आपके संविधान से आपको दिया गया अधिकार है कि आपको कारण पूछने का पूरा अधिकार है कि हमें किस कारण से गिरफ्तार किया जा रहा है। नेक्स्ट है हमारा चौबीस घंटे के अंदर व्यक्ति को नजदीकी न्यायपालिका के सामने पेश करना। ठीक है, चौबीस घंटे के अंदर व्यक्ति को मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना। लेकिन इसमें एक शर्त रखी गई होती है। क्या शर्त होती है कि जो हमारा चौबीस घंटे के अंदर जो आवागमन का टाइम होता है, यानी कि जो रास्ते में <clears throat> गिरफ्तारी के टाइम आने जाने का जो टाइम होता है वो इंक्लूड नहीं होता है। वो टाइम हटाने के बाद चौबीस घंटे के अंदर मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना होता है। ठीक है, आवागमन का टाइम इसमें नहीं जुड़ता है। ठीक है, सिर्फ चौबीस घंटे इन्हें हटाने के बाद का टाइम जुड़ता है। ठीक है, नेक्स्ट होता है मनपसंद वकील या सल, वकील सलाह या मनपसंद अपनी कानूनी सलाह लेने का उसको अधिकार होता है। व्यक्ति को पूरा अधिकार होता है कि वो अपनी मर्जी से अच्छा से अच्छा वकील हायर कर सकता है। ये होते हैं यदि व्यक्ति गिरफ्तार हो रहा है तो गिरफ्तार होने के बाद भी उसको कुछ राइट्स मिले होते हैं। ठीक है, अब देखते हैं हमारा थर्ड थर्ड आता है हमारा फंडामेंटल राइट्स की शोषण के विरुद्ध अधिकार। यदि किसी भी व्यक्ति के साथ किसी भी प्रकार का शोषण किया जा रहा है तो उसका उसको पूर्ण रूप से अधिकार है उसका विरोध करने का। और ये जो हमारा अधिकार है ये हमें अनुच्छेद तेईस से चौबीस में दिया गया है संविधान में, ठीक है। देखिए अब जब किसी भी व्यक्ति के साथ अधि शोषण होगा, शोषण सिर्फ दो ही व्यक्ति के साथ हो सकता है, या तो युवा युवा अवस्था, वृद्धावस्था या फिर बाल अवस्था में। तो इन दोनों अवस्थाओं को ही अलग अलग कैटेगरी में रखा गया है। बहुत ही सिंपल है इसको याद करना, सिर्फ इसमें दो ही अनुच्छेद बताए गए हैं, तेईस एंड चौबीस। इसमें बताया गया है युवा और वृद्धावस्था, इसमें बताया गया है बाल अवस्था। देखिए युवा अवस्था या बाल अवस्था में क्या होता है, मानव व्यापार, कोई भी व्यक्ति दूसरे व्यक्ति का व्यापार नहीं कर सकता है, बंधुआ मजदूरी नहीं करा सकता है, बालात् श्रम, जबरदस्ती श्रम नहीं करा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट अनुच्छेद चौबीस में हमें बताया गया है कि चौदह वर्ष से कम उम्र के बच्चों को कहीं भी कारखानों में, कहीं भी फैक्ट्रियों में यदि काम करते हुए बच्चा दिखता है तो जो उस फैक्ट्री का मालिक है या जो भी उसका मैनेजर है उसके खिलाफ आवाज़ उठाई जा सकती है। मीन्स चौदह वर्ष के चौदह वर्ष से कम उम्र के बच्चों को काम करने पर रोक लगाई गई है। किसमें लगाई गई है? अनुच्छेद चौबीस में, ठीक है। क्लियर हुआ यहाँ तक आपको सबको। नेक्स्ट आते हैं हमारा फोर्थ होता है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। फोर्थ फंडामेंटल राइट्स हमारा दिया गया है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, और जिसका जिसका उल्लेख संविधान में पच्चीस से पच्चीस से अट्ठाईस में किया गया है, ठीक है। देखिए ये होता क्या है, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, व्यक्ति को किसी भी धर्म को मानने का, उसका प्रचार करने का, उसका आचरण करने का पूर्ण रूप से अधिकार होता है। ये होता है हमारा धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। देखिए पच्चीस में क्या बताया गया है, पच्चीस से अट्ठाईस है तो पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, एक एक करके देखेंगे। पच्चीस में बताया गया है कि व्यक्ति को धर्म मानने, उसका आचरण करने और प्रचार करने का अधिकार है, ठीक है। इसमें कुछ और फंडामेंटल राइट्स के साथ साथ कुछ और प्रावधान दिए गए हैं। देखिए आचरण क्या होता है, अपने ही धर्म का आचरण करने का। जैसे कि आपने देखा होगा सिख लोग जो होते हैं बाइक या फिर वाहन चलाते समय हेलमेट का यूज नहीं भी करते हैं, वो अपनी पग बांध के रखते हैं। तो उनको एक राइट्स मिला हुआ है कि यदि वो हेलमेट नहीं भी लगाएंगे तो भी उनको कोई नहीं पकड़ सकता, क्योंकि वो उनका क्या है, वो उनका आचरण है। तो व्यक्ति को अपना आचरण करने का अधिकार है अपने धर्म से संबंधित। नेक्स्ट, अपना प्रचार करने का अधिकार है। सपोज कीजिए आप हिंदू धर्म से बिलोंग करते हैं, आपने कुछ धार्मिक का, काम करवाना है, सपोज कीजिए आपने जागरण करवाना है, तो आप अपने घर में जा घर के बाहर जागरण करवा रहे हैं, तो आप क्या कर रहे हैं, अपने धर्म का प्रचार कर रहे हैं, तो उसको कोई नहीं रोक सकता है कि वो आपका जागरण या फिर आप किसी भी प्रकार का धार्मिक काम करवा रहे हैं तो उसको कोई नहीं रोक सकता है, क्योंकि क्या है, आपके पास धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है, अपने धर्म का प्रचार करने का आपके पास क्या है, अधिकार प्राप्त है संविधान सभा के द्वारा, संविधान के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारा अनुच्छेद छब्बीस। इसमें क्या बताया गया, धार्मिक प्रबंध करने की प्रक्रिया, जो मैंने अभी आपको बताया, किसी भी प्रकार का धर्म से संबंधित क्रियाकलाप करने की आपके पास पूर्ण रूप से स्वतंत्रता है, ये आपका अधिकार है।
अनुच्छेद सत्ताईस में हमें बताया गया है कि धार्मिक कार्यों को संबोधित, कि अपने धर्म के नाम पर या फिर किसी भी कार्य को करवाने के लिए पैसा देने में या पैसा लेने में कोई रोक टोक नहीं होगी। वो क्या है आपका धार्मिक कार्यों को संबोधित करने संपोषित करने का अधिकार प्राप्त है क्योंकि आपके पास, ठीक है। अनुच्छेद अट्ठाईस में हमें बताया धार्मिक शिक्षा उपासना में उपस्थित होने की स्वतंत्रता। आप किसी भी धर्म की उपासना या कहीं पर भी किसी भी धर्म में, सपोज कीजिए आप हिंदू धर्म से हैं, लेकिन अगर आप मस्जिद या गिरजाघर कहीं जा रहे हैं तो आपके ऊपर किसी चीज़ की रोक टोक नहीं हो सकती, क्योंकि आपके पास क्या अधिकार है, किसी भी धर्म को धार्मिक शिक्षा उपासना, किसी भी धर्म की शिक्षा प्राप्त कर सकते हैं, उपासना कर सकते हैं और उसमें क्या हो सकते हैं, पूर्ण रूप से उपस्थित होने की स्वतंत्रता आपके पास है। तो ये क्या थे हमारे धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारा सांस्कृतिक और शिक्षा संबंधी अधिकार। ये हमारे संविधान में उनतीस से तीस में इसका विवरण किया गया है, अनुच्छेद उनतीस से तीस में इसका विवरण किया गया है, ठीक है। ये क्या होते हैं, ये सिर्फ दो ही लोगों, एक ही लोग के, एक ही जाति के लोगों के लिए दिया गया है, सिर्फ एक ही समूह को दिया गया है। ये सांस्कृतिक और शिक्षा संबंधी अधिकार। क्वेश्चन में ज्यादातर पूछा जाता है कि अल्पसंख्यकों के लिए कौन सा फंडामेंटल राइट्स दिया गया है, सिर्फ बहुसंख्यकों के लिए। तो आंसर में क्या आएगा हमारा, सांस्कृतिक एवं शिक्षा संबंधी अधिकार। ये सिर्फ और सिर्फ किसके लिए होता है, अल्पसंख्यकों के लिए ही होता है। सॉरी अभी मैंने बहुसंख्यक बोला, ये अल्पसंख्यकों के लिए होता है, ठीक है, बहुसंख्यकों के लिए नहीं होता है। अब देखते हैं हमारा उनतीस से तीस में है, तो उनतीस में हमें क्या बताया गया है कि अल्पसंख्यकों के हित का संरक्षण करता है। हमारा जो अनुच्छेद उनतीस है वो अल्पसंख्यकों के हितों का संरक्षण करता है। और थर्टी क्या कहता है हमारा कि अल्पसंख्यकों के शिक्षा संबंधी प्रावधानों का संरक्षण। अल्पसंख्यकों को पूर्ण रूप से स्वतंत्रता है कि वो अपनी शैक्षिक शैक्षिक विद्यालय या स्कूल खोलने का, उनको अपनी शिक्षा चलाने का पूर्ण रूप से अधिकार है, ठीक है। तो ये था हमारा शैक्षिक और शिक्षा संबंधी अधिकार। नेक्स्ट आता है हमारा लास्ट, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, ठीक है, जो कि हमारा बत्तीस में, अनुच्छेद बत्तीस में दिया गया है। अब आप सोच रहे होंगे कि अभी हमने अनुच्छेद तीस तक पढ़ा, अब हम डायरेक्ट बत्तीस पर आ गए, तो हमारा इकतीस कहाँ गया? अभी मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि हमारे पास पहले सेवन फंडामेंटल राइट्स थे, लेकिन उनमें से एक ले लिया गया था, कानूनी अधिकार बना दिया गया था। कौन सा? संपत्ति का अधिकार, ठीक है। ये जो हमारा संपत्ति का अधिकार था ये अनुच्छेद इकतीस में आता था, लेकिन अब वो क्या बन गया है, कानूनी अधिकार। तो अनुच्छेद इकतीस अब रहा ही नहीं, तो इसलिए डायरेक्ट थर्टी के बाद थर्टी टू आता है, ठीक है। संवैधानिक उपचारों का अधिकार क्या होता है? यदि जितने भी मैंने आपको अभी ऊपर फंडामेंटल राइट्स बताए हैं, अधिकार बताए हैं, मौलिक अधिकार, यदि इनमें से किसी भी व्यक्ति से कोई भी अधिकार छीना जाता है किसी सरकार द्वारा या किसी भी अन्य व्यक्ति द्वारा, यदि किसी भी सरकार द्वारा, किसी भी व्यक्ति द्वारा, किसी भी व्यक्ति से यदि ये सारे अधिकार छीने जाते हैं तो उसको पूर्ण रूप से अधिकार है कि वो इस छठे संविधान, इस संवैधानिक उपचार के आधार पर सीधा हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में जाकर अपनी अपील कर सकता है। एक बार फिर से देखेंगे कि जितने भी हमने ये अभी पांच आपको मौलिक अधिकार बताए हैं, यदि इन अधिकारों में से कोई सा भी अधिकार आपसे छीना जाता है तो आपको पूरा अधिकार है कि इस छठे अधिकार के द्वारा, इस संविधान संवैधानिक उपचार के अधिकार के द्वारा ही आप डायरेक्ट हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में जाकर अपील दायर कर सकते हैं। ठीक है, तो ये तो हमारा संवैधानिक उपचारों का अधिकार। अब देखिए क्वेश्चन में, एग्जाम में क्वेश्चन एक चीज पूछी जाती है कि ये जो हमारा संवैधानिक उपचारों का अधिकार है ये डॉक्टर भीमराव अंबेडकर द्वारा क्या कहा गया है, एक आत्मा कहा गया है। ठीक है, एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर द्वारा किसे आत्मा की प्रस्तावना कहा गया, किसे आत्मा कहा गया है, तो किसे कहा गया है? संवैधानिक उपचारों के अधिकार को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर द्वारा, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर द्वारा छठे अधिकार को, कौन सा संवैधानिक उपचारों के अधिकार को आत्मा कहा गया है। ठीक है, लेकिन एक आत्मा और भी कहा गया है, किसको? प्रस्तावना को। अब हम इसमें कंफ्यूज होते हैं कि ये भी आत्मा है और ये जो हमारा छठा अधिकार है संवैधानिक उपचारों का अधिकार, इसे भी आत्मा ही कहा गया है संविधान में। तो हम कौन से जगह पर आंसर कौन सा लिखेंगे? तो देखिए सिंपल तरीका है आपको समझने का। अगर क्वेश्चन में पूछा जाएगा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का नाम इंक्लूड होगा कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर द्वारा किसे आत्मा कहा गया है, किसके द्वारा? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा किसे आत्मा गया कहा गया है, तो डायरेक्ट आंसर आएगा हमारा संविधान उपचारों के अधिकार को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर द्वारा आत्मा कहा गया है। ठीक है, अगर सिंपल वे में पूछा जाएगा कि संविधान सभा में, उसमें डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का नाम इंक्लूड नहीं होगा। सिंपल तरीके से अगर पूछा जाएगा कि संविधान सभा के द्वारा संविधान, भारतीय संविधान में आत्मा किसे कहा गया है, तो आंसर क्या आएगा हमारा? प्रस्तावना। यदि भीमराव अंबेडकर है तो आत्मा है हमारा छठा मौलिक अधिकार। अगर डायरेक्ट भारतीय संविधान में पूछा गया है तो हमारा आंसर होगा प्रस्तावना। ओके, I hope आपको ये छह के छह फंडामेंटल राइट्स आपको समझ आए होंगे। ठीक है, मेरा एम सिर्फ आपको ये अच्छे से याद कराना था। I hope आपको मेरी समझाने की ट्रिक भी पसंद आई होगी। ठीक है, तो ये थे हमारे छह मौलिक अधिकार। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो वीडियो में नेक्स्ट इसी तरह के इम्पोर्टेंट टॉपिक के साथ। ठीक है, thank you.